प्रश्न एक घटाएं, प्रश्न एक का ए, तो प्रश्न एक का ए है दो दशमलव शून्य नौ शून्य आठ को चार दशमलव तीन में से, तो देखिए चार दशमलव तीन में से घटाना है किसको, दो दशमलव शून्य नौ शून्य आठ को। तो इस तरह हम लिख लेंगे। कह रहा है प्रश्न में कि दो दशमलव शून्य नौ शून्य आठ को चार दशमलव तीन में से घटाएं, यानी चार दशमलव तीन को ऊपर लिख लेंगे और किसको, जिसको घटाना है उसको नीचे लिख लेंगे। अब इसको कैसे घटाएंगे, देखिए दशमलव के बाद तीन है, ठीक है, यहाँ पे दशमलव, यहाँ पे दशमलव के बाद एक अंक है, यहाँ पे दशमलव के बाद एक दो तीन चार, चार अंक है, तो इसको भी हम चार अंक बना लेंगे, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे, शून्य दे करके, एक दो तीन, क्योंकि दशमलव के बाद शून्य दें, कितना भी दें कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसीलिए इसको भी जितना अंक है दशमलव के बाद इसमें जिसको घटाना है, जितना अंक है दशमलव के बाद उतना ही अंक शून्य दे करके हम इसको बना लेंगे। अब देखिए, अब घटाएंगे इसको, शून्य में से आठ नहीं घटेगा तो इससे पैंचा लेगा, इससे ये लेगा, इससे ये लेगा, तो दस में से आठ गया दो, ये हो गया नौ, नौ में से शून्य गया नौ, ये भी नौ हो गया, नौ में से नौ गया शून्य, ये दो हो गया, पैंचा दिया था तो दो लिख देंगे, चार में से दो गया दो, यानी इसका उत्तर हो गया दो दशमलव दो शून्य नौ दो। तो इस तरह इसको घटाएंगे। बी, बी में है एक सौ पैंतालीस दशमलव एक सौ पैंतालीस दशमलव सात आठ को, देखिए गलती से ये पहले लिखा गया, इसको तो घटाना है, किससे घटाना है, तो क्वेश्चन पहले हम लिख देते हैं, ये गलती से देखिए पहले उतर गया। को किसमें से घटाना है, तो तीन सौ बीस दशमलव शून्य दो में से, ये प्रश्न है, ठीक है, हम प्रश्न यहाँ पे लिख दिए हैं। तो एक सौ पैंतालीस दशमलव सात आठ को तीन सौ बीस दशमलव शून्य दो में से घटाना है, ठीक है, घटाएं लिखा हुआ है प्रश्न में, तो को यानी इसको घटाना है, को लिखा हुआ है इसमें से तीन सौ बीस दशमलव शून्य दो में से, तो पहले हम इसको लिख लेंगे तीन सौ बीस दशमलव शून्य दो, किसको घटाना है, तो एक सौ पैंतालीस दशमलव सात आठ, ठीक है, तो दो में से आठ नहीं घटेगा तो इससे पैंचा लेगा, ये लेगा इससे और ये लेगा इससे, यानी बारह हो जाएगा पैंचा लेकर के, तो बारह में से आठ गया चार, ये हो गया नौ, नौ में से सात गया दो, ये हो गया नौ, नौ में से पाँच गया चार, ये इसको पैंचा दिया था, ठीक है, तो एक हो गया, तो एक में से चार नहीं घटेगा तो इससे पैंचा लेगा, यानी ग्यारह में से चार गया सात, ये इसको पैंचा दिया तो ये दो हो गया, दो में से एक गया एक, यानी एक सौ चौहत्तर दशमलव दो चार। सी, तो सी में कह रहा है कि एक सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच पाँच को पाँच सौ अड़तालीस में से, देखिए किसमें से घटाना है, पाँच सौ अड़तालीस में से घटाना है किसको, एक सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच पाँच, तो इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए पाँच सौ अड़तालीस है तो इस इसमें दशमलव नहीं लगा हुआ है और इसमें देखिए दशमलव के बाद दो अंक है, तो इसमें भी हम दशमलव दे करके दो अंक बनाएंगे तभी घटेगा। तो देखिए दशमलव देंगे इसमें से इसमें और दो शून्य लिख लेंगे, तो दशमलव के बाद कितना भी शून्य लिखें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो दशमलव के बाद समान अंक बनाने के लिए क्या करेंगे, दशमलव दे करके इसमें दो शून्य दे देंगे, तभी देखिए यहाँ पे दशमलव के बाद दो अंक है तो इसमें भी दशमलव के बाद दो अंक हो गया, शून्य दिए तो। अब शून्य में से पाँच नहीं घटेगा तो यहाँ से पैंचा जाएगा, यानी दस में से पाँच गया पाँच, ये हो गया नौ, नौ में से पाँच गया चार, ये इसको पैंचा दिया तो सात हो गया, तो इससे पैंचा लेगा तो सत्रह हो जाएगा, सत्रह में से आठ गया नौ, ये हो गया तीन, तीन में से दो गया एक, पाँच में से एक गया चार, यानी चार सौ उन्नीस दशमलव चार पाँच, इसका उत्तर होगा चार सौ उन्नीस दशमलव चार पाँच। तो इसका उत्तर हो जाएगा चार सौ उन्नीस दशमलव चार पाँच। प्रश्न डी, तो डी में है तीन सौ छब्बीस, तो डी में क्या है, देखिए जिस तीन सौ छब्बीस दशमलव नौ आठ को सात सौ उन्नीस दशमलव शून्य छः में से घटाना है, तो पहले हम सात सौ उन्नीस लिखेंगे, तीन सौ छब्बीस को बाद में लिख लेंगे यानी नीचे, तो सात सौ उन्नीस दशमलव शून्य छः में से किसको घटाना है, तो तीन सौ छब्बीस दशमलव नौ आठ को। छः में से आठ नहीं घटेगा तो इससे पैंचा लेगा, ये लेगा इससे, यानी सोलह में से आठ गया आठ, ये हो गया नौ, नौ में से नौ गया शून्य, ये हो गया आठ, पैंचा दे करके तो आठ में से छः गया दो, ये एक है तो नहीं घटेगा, एक में से दो, तो इससे पैंचा लेगा तो ग्यारह में से दो गया नौ, ये हो गया छः, छः में से तीन गया तीन, यानी इसका उत्तर हो गया तीन सौ बानवे दशमलव शून्य आठ। इसका उत्तर कितना हो जाएगा? तीन सौ बानवे दशमलव शून्य आठ। प्रश्न दो, अंतर बताएं। प्रश्न दो, दो का ए, छियालीस दशमलव छः सात में से घटाना है नौ दशमलव शून्य नौ आठ को। तो इस तरह लिख लेंगे, छियालीस दशमलव छः सात घटाओ, यानी अंतर बताना है तो घटाना है इसको। तो प्रश्न में जैसे लिखा हुआ है इसको इस तरह लिख के घटाएंगे, ठीक है, क्योंकि दशमलव का घटाव है तो इस तरह लिखना होगा, सामने सामने, दशमलव के सामने दशमलव और बायां और दायां तरफ वाला अंक को सामने सामने लिखना होगा। अब यहाँ पे दशमलव के बाद दो अंक है, लेकिन यहाँ पे दशमलव के बाद तीन अंक है, ठीक है, तो इसको भी हम तीन अंक बना लेंगे तभी घटेगा। तो दशमलव के बाद तीन अंक यानी एक शून्य दे देंगे, तो दशमलव के बाद शून्य का मतलब दशमलव के बाद शून्य देने पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, कितना भी शून्य दे। तो अब हो गया समान दशमलव में, ठीक है, दशमलव के बाद तीन अंक, दशमलव के बाद तीन अंक। अब घटाएंगे इसको, तो शून्य में से आठ नहीं घटेगा तो इससे पैंचा लेगा, तो दस में से आठ गया दो, ये हो गया छः, छः में से नौ नहीं घटेगा तो इससे पैंचा लेगा, यानी सोलह में से नौ गया सात, ये हो गया पाँच, पाँच में से शून्य गया पाँच, पैंचा दे करके ये कितना हो गया पाँच। अब देंगे दशमलव, छः में से नौ नहीं घटेगा तो इससे पैंचा लेंगे, तो सोलह में से नौ गया सात, ये हो गया तीन, तो सैंतीस दशमलव पाँच सात दो, इसका उत्तर कितना होगा सैंतीस दशमलव पाँच सात दो। बी दो सौ सतासी दशमलव आठ पाँच उनतीस दशमलव सात आठ शून्य, तो इसको घटाना है दो सौ सतासी दशमलव आठ पाँच में से किसको घटाना है उनतीस दशमलव सात आठ शून्य को। तो इस तरह पहले लिख लेंगे। अब देखिए दशमलव के बाद दो अंक है तो यहाँ पे दशमलव के बाद तीन अंक है, ठीक है, तो यहाँ भी हम तीन अंक बना लेंगे एक शून्य दे करके। अब इसको घटाएंगे, शून्य में से शून्य गया शून्य, पाँच में से आठ नहीं घटेगा तो इससे पैंचा लेगा, यानी पंद्रह में से आठ गया सात, ये हो गया सात, सात में से शून्य, सात में से सात गया शून्य, इससे पैंचा लेगा, सत्रह में से नौ गया आठ, ये हो गया सात, सात में से दो गया पाँच, ये दो, यानी इसका उत्तर हो गया दो सौ अंठावन दशमलव शून्य सात शून्य।
सी, सी में है पचास दशमलव छः चार माइनस शून्य दशमलव आठ शून्य शून्य, तो पचास दशमलव छः चार माइनस शून्य दशमलव आठ शून्य शून्य। अब दशमलव के बाद तीन अंक है तो यहाँ भी दशमलव के बाद तीन अंक बना लेंगे तो शून्य दे देंगे वहाँ, यहाँ पे। तो शून्य में से शून्य गया शून्य, चार में से शून्य गया चार, ये छः है तो इस इस तरफ से पैंचा लेगा तो सोलह में से आठ गया आठ। अब देखिए ये नौ हो गया तो नौ में से शून्य गया नौ, ये पैंचा दिया था इसको तो ये हो गया चार, यानी कितना हो गया उनचास दशमलव आठ चार, उनचास दशमलव आठ चार। तो देखिए उनचास दशमलव आठ चार शून्य को हम लिख सकते हैं उनचास दशमलव आठ चार, क्योंकि दशमलव के बाद शून्य लिखें या ना लिखें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, यानी उनचास दशमलव आठ चार या इसको उनचास दशमलव आठ चार शून्य कह सकते हैं। तो इसका उत्तर क्या आ जाएगा उनचास दशमलव आठ चार। डी में है चार सौ छप्पन दशमलव नौ नौ सौ दशमलव शून्य पाँच, तो नौ में से पाँच गया चार, नौ लिख लेंगे, छः पाँच, चार में से एक गया तीन, यानी तीन सौ छप्पन दशमलव नौ चार। इसका उत्तर कितना हो जाएगा तीन सौ छप्पन दशमलव नौ चार।